सार थेंक यू सर हमारे एवलोपी साब ने एक ऐसा विशय यहां उठाया है और आज हमारी चर्चा पुरा देश सुन रहा है भारतिय जनताव पार्टी के बहुत से एवलोपी साब मैं आपको संभूजित कर रहा हूँ अजात साब आपने आपने आपके भाशन में मंत्री जी के नाम लिये है भारतिय जनताव पार्टी के बहुत से सांसद है उनका जिकर किया है जो विधायक है बहुत से उनका भी जिकर किया है कि ये सभी लोग भड़काव भाशन देते हैं समाज में सोसाइटी में डिविजन की बात करते हैं शुक्रिया की आपने हमारा नाम नहीं लिया है लेकिन आप एक नाम भूल गए है आप एक नाम भूल गए है जो भूलना नहीं चाहिए क्योंकि एलोपी जो होता है सिब एक पार्टी का नहीं होता है वो भी देश का होता है पुरे समाज का होता है यसी सरकार जो है किसी एक धर्म की नहीं है एक पार्टी की नहीं है पुरी देश की सरकार बात आगरा से शुरू हुई थी उत्तर प्रदेश से राम गोपाल यादव जी आपके सरकार में जो मंत्रे आजम खान साब जिस प्रकार की भाषा का इस्तेमाल हमेशा करते हैं करते आये हैं क्या ये देश को तोड़ने की अचे बहुत से बहुत से तो सदर नहीं थे अब हुद साथी आपके इमेले के बात की जहां ये खिया उत्तर प्रदेश के एक मंत्री है साथी आपने साथी आपने साथी करकिया साथी तो एक मंत्री जी स्वकार की भाषा का इस्तेमाल करता वो भी समाज में डिविजन की बात है देखिए मुझब पर नगर का बदला लेनी की बात हो गई अजम खान साब ने एक मंत्री ने मुझब पर नगर का बदला लेनी की अगर बात करते है मुझे लगता है कि ये डिविजन नहीं है समाज ये बात हो गई है कि ऐसरी बात है सर अभी आभी मैं पड़ रहा था अ हो कारवाई की बात होती है तो सभीधान की शफत अंगर उतरवदेश का एक मंत्री लेता है किंद्र का लेता है सभीधान सब के लिए समान है प्रिश पर जो हमला नहीं होता है बाद में बाबरी शहीद नहीं होती तो मुंबई भी हमला नहीं होता टो मुंबई में बाम बाम बलाष नहीं होता होता है करा नाद वी किल देक चल parl त impacting आब कर रेक सी पूरक कुंूदर ए पूम था अद रार्य कर फाल रेक kay g बेर हाल है नहींने जड़े हम सब force एग जय टेयरे संव नहीं यह लाओ़ लुटन